आज के इस वीडियो में मैं डिसकस करूंगा Grammarly Tools के बारे में Grammarly Tools क्या है और यह किस तरह से आपके professional skill को improve कर सकता है तो दोस्तों शुरू करते हैं हमारा वीडियो और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो नीचे red color का button प्रेस करके इसको subscribe कर लें and bell icon दबाना ना भूलें ताकि आपको latest ऐसे वीडियो मिलते रहें दोस्तों यह है Grammarly Tools जो आपका Grammar and Spelling को चेक करता है और आपके लिए professionally improve करता है आपकी skill को इसमें दो versions आते हैं यहाँ पर हमने Grammarly Tools ओपन किया हुआ है यह 2008 में found हुआ था हम चलते हैं Grammarly Tools की website पर दोस्तों जब भी आप कभी भी अपने professional skill में हैं आप job है या बिजनिस कर रहे हैं और आप लोगों से communicate करने के लिए mails conversation करते हैं तो आपको mail में बहुत सारे mistakes होते हैं grammar में तो यह उसको rectify करता है, check करता है, suggestions देता है और आपके mail skill को improve करता है जैसागे दोस्तों आप इनके वीडियो में देख रहे हैं किस तरह से यह teams के लिए the teams लिख रहे हैं तो इस तरह से ऐसे बहुत सारे grammar mistakes जो आपको बताता है और आपके skill को improve करता है अभी हम देखते हैं इनके क्या-क्या features हैं इसमें इमेल and messaging यह आपको Gmail के थुरू इनका एक plugins आता है जो Gmail में चलता है Outlook में चलता है Messenger, Yahoo में चलता है Document and Projects इनका एक word file का plugins है Microsoft Office के लिए आपको वो आपके system में install करना रहेगा नहीं तो एक उनका खुद का बनाया हुआ editors है जो मैं यहां पर मैं use करता हूँ यह इनका Grammarly खुद का editors है जिसके तुरू आपको यहां से new document कर सकते हैं या कोई दूसरा document word file का import कर सकते हैं इसका जो subscription charges है वो कुछ इस तरह से है quarterly अगर आप pay करते हैं approximate $20 per month है अगर आप yearly करते हैं तो आपको यह $10 per month मिलता है इसके लावा ऐसा ही नहीं है कि यह paid है यह free version भी देते हैं lifetime के लिए free version आप वो भी use कर सकते हैं तब भी आपको काफी improvement रहेगा आपके writing skill में मैं आपको इसका एक demo दिखा देता हूं कि demo किस तरह से यह है मैं open document को open करता हूं जैसा कभी भी आप किसी भी professional में हैं जब आप अपने seniors को यह अपने business में quick quotation या mails send करते हैं और जब आपका mails में grammatically mistakes होती है तो आपके साथ ने जिसको भी आप mail भीच रहे हैं तो उनको एक impressions down हो जाता है आपका कि आप grammatically कितने weak हैं मैं occasionally यह tools use करता हूं मेरे writing skill में जब भी मैं कभी blog post करता हूं और आपको भी यह recommend करूंगा कि आप भी इस tool को use करिए और आपके skill को impressions दीजिए देख कि दोस्तों यहां पर यह मैंने business email hosting के ऊपर लिखा हुआ है जिसमें एक error मुझे अभी भी show कर रहा है actually यह जबकि minor error होगा फिर भी हमारा जो minor error है वह हम उसको check करते हैं यहां पर आप tools पर click assistant पर click करेंगे तब यह मुझे error दिखा रहा है we provide you the opportunity to assist you access your business email यहां पर मुझे suggestion दे रहा है विद्दा तो मुझे यह just click करना है और यह मेरा 100% ok दिखाया है इनोंने यहां पर हम और assistant check कर सकते हैं जिससे यह हमारा professionally writing skill को properly दिखाता है अभी यह दूसरा देखिए यह chrome में आपका browser की through chrome में भी एक add-on देते हैं extension देते हैं आप यह install कर लीजिए आपके chrome में free of cost है जब भी आप chrome browser की through कुछ भी use करेंगे आप यहां पर अपकी spelling चेक कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा यह tools कैसा लगा इसके बारे में feedback करना ना भूलें नीचे comments में और अगर आपको कोई भी क्यूरी है तो मुझे comments में जबूर लिखिए और व वज़ वाखिए और वीडियो वज़ आपको आपको कर दो करोदीन आपको कर दो कर दो कि अब बाए